नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस युट्यूब चैनल पर। हेपेटाइटिस ए क्यों होता है? तो हेपेटाइटिस ए होता है हेपेटाइटिस ए नाम के वायरस की वजह से। हेपेटाइटिस का मतलब है हिपर यानी कि लीवर, और आइटिस का मतलब होता है सूजन आ जाना। सो हेपेटाइटिस ए नाम के वायरस की वजह से जब आपके लीवर के ऊपर सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, उसे हम कहते हैं हेपेटाइटिस ए। वैसे देखा जाए तो ज़्यादातर हेपेटाइटिस ए ये लंबे समय तक चलने वाली बीमारी नहीं है, ये शॉर्ट टर्म बीमारी है। वैसे देखा गया है कि काफ़ी केसेस में, ज़्यादातर मामलों में ये अपने आप ही ठीक हो जाती है। तो क्या इसके कारण है, क्या लक्षण होते हैं और क्या Treatment करनी चाहिए, आइए जानते हैं इस वीडियो में। हेपेटाइटिस ए ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिसीज है। क्या लक्षण दिखेंगे, कैसे पहचानेंगे आप कि आपको हेपेटाइटिस ए है? तो सबसे पहले आपको वीकनेस, अत्याधिक थकान महसूस होने लगेगी, बहुत ज़्यादा वीकनेस लगेगा। उसी के साथ सबसे ज़रूरी जो सिम्टम हमने हेपेटाइटिस में देखना चाहिए वो होता है गाढ़े रंग का मूत्र, येलोइश कलर का यूरिन आपको इसमें दिखेगा। साथ में आपकी भूख कम हो जाएगी, आपको मतली होने लगेगी, उल्टी भी आपको हो सकती है, पेट में दर्द होने लगेगा, हल्का हल्का सा बुखार भी इसमें रहता है। पीलापन ये मुख्य लक्षण इसमें होता है। आपको त्वचा और आंखों के नीचे पीलापन दिखने लगेगा। सो यूरिन में भी पीलापन आएगा, आंखों के और त्वचा पे भी आपको पीलापन दिखेगा। पीलापन प्लस वीकनेस, और उसके साथ में आपको दिखेंगे डाइजेस्टिव सिम्टम, जैसे कि भूख कम हो जाना, उल्टी, मतली होना, ये कॉमन सिम्टम इसमें दिखते हैं। फिर साथ में कुछ एसोसिएटेड सिम्टम्स भी होते हैं, जैसे आपके जोड़ों में दर्द हो सकता है, आपका वेट लॉस हो सकता है, वजन कम हो सकता है, पतले दस्त आपको लग सकते हैं, बदन दर्द आपका हो सकता है, त्वचा में खुजली हो सकती है, पैरों पे सूजन, ये भी मुख्य लक्षण जो है हेपेटाइटिस ए में देखा जाता है। क्यों हो सकती है हेपेटाइटिस की बीमारी, किस तरह से हो सकती है, क्या इसका सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है? सो पहला है दूषित पानी। अगर दूषित पानी है, उसमें ही इन्फेक्शन है, तो संभावना है आपको हेपेटाइटिस ए होने की। दूसरा है वायरस से संक्रमित अगर कोई व्यक्ति है, उसके साथ अगर आपका यौन संबंध होता है तो वहाँ से भी ये संक्रमण आप तक पहुँच सकता है। तीसरा कारण होता है अगर आप मछली खाते हैं और वो मछली प्रदूषित तालाब या नदी से निकाली गई है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये इन्फेक्शन डायरेक्टली आप तक पहुंच सकता है। और एक कारण इसमें जो देखा जाता है वो होता है हेपेटाइटिस ए संक्रमित व्यक्ति का मल, उसके डायरेक्ट इनडायरेक्टली अगर किसी कांटेक्ट में आप आते हैं तो ये संक्रमण आप तक आ सकता है। मेडिकली भी ये ट्रांसमिट हो सकता है। अगर संक्रमित व्यक्ति का खून आपको चढ़ा दिया जाए, आपको पता ही नहीं कि उसको इन्फेक्शन है, तो डायरेक्टली आपके अंदर ये इन्फेक्शन आ जाएगा। या फिर उसकी जो नीडल यूज़ की जाती है उसको अच्छे से क्लीन नहीं किया गया। पुराने ज़माने में ये, अ, इन्फेक्शन के चांस इसमें ज़्यादा रहता था, जैसे वही नीडल्स यूज़ करते थे। आजकल तो हम नीडल्स को फेंक देते हैं, लेकिन वही नीडल अगर यूज़ की जाए तो वो संक्रमण आप तक पहुंच सकता है।
हेपेटाइटिस ए के केस में आप बचाव बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पे मैं आपको कुछ उपाय बता रहा हूँ जो आप खुद को हेपेटाइटिस ए से बचाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करना है आपको? आपको खाने से पहले और शौच के बाद अच्छे से साबुन से हाथ बहुत अच्छे से क्लीन करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि इन्फेक्शन डायरेक्टली आप तक पहुंच ही ना पाए। दूसरा उपाय जो आपको करना है, खुला पानी आप बाहर अगर कहीं जाके पीते हैं तो ये आपको अवॉइड करना है। अगर आप बाहर जाते हैं तो बोतल का पानी पीजिए, या फिर आप फिल्टर्ड वाटर ले सकते हैं, या फिर उबला हुआ पानी भी आप पी सकते हैं। और एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, आप फल कहाँ से खरीदते हैं? अगर क्लीनलीनेस अच्छा नहीं है, अस्वच्छता वाली जगह से आपको फल बिल्कुल नहीं खरीदने, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अल्कोहल लेते हैं, ड्रिंक्स करते हैं तो वो आपको बंद करना चाहिए। अगर आपको ये संक्रमण हो जाता है तो आराम करना बहुत ज़रूरी होता है। पानी उबाल के पीना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और पानी का प्रमाण थोड़ा ज़्यादा रखिए, भरपूर पानी पीजिए। क्या नहीं करना है आपने? आपने तेल की चीज़ें, मसाले की चीज़ें, मसालेदार खाना, ये बिल्कुल अवॉइड करना है। अगर आपको हेपेटाइटिस ए की समस्या हुई है तो ये आपने अवॉइड करना ही चाहिए। और एक ज़रूरी बात आप ध्यान रखिए, खुद के मन से इसमें कोई भी दवाई मत लीजिए। आपको अच्छे डॉक्टरों को दिखाना चाहिए। आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है। अपने मन से ली हुई मेडिसिन आपके लिवर के लिए नुकसानदायी हो सकती है और इसीलिए प्रॉपर गाइडेंस में ही आपने Treatment करना चाहिए। याद रखिए, हेपेटाइटिस ए पूरी तरह से ठीक हो सकता है। ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले अच्छे और नए वीडियोस सबसे पहले आप देख सकें। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।